दोस्तों, गर्मियों के दिन हैं और खाने में दही ना शामिल हो तो कुछ अधूरा सा लगता है अब पसीना चुणाने वाले इन दिनों में शिरीर को एक्स्टर एनरजी जो देनी है ऐसे में डॉक्टर्स भी दिन के खाने में दही को शामिल करने के सला देते हैं इसके पीछे कारना कि दही में गुड बैक्टिरिया, कैलिशियम, विटामिन्स और मिनरल्स ये भरपूर मातर में होते हैं और ये सब जरूरी तत्यों हैं जिनके जरूरत हमारे शिरीक को सबसे ज़्यादा होती है इसके साथ ही दही हमारे शिरीक के कई विकारों को भी दूर करता है जिया दोस्तों इसके लिए जरूरी है कि दही के साथ कुछ खास चीजों को मिलाकर खाएं आईए जानते हैं कि दही में क्या मिलाकर खाएं कि वे आपके शिरीक के हर विकार को दूर करते दोस्तों दही में अगर भुना हुआ जीरा डालकर खाएंगे तो इससे आपके खाने की भूख और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी इसी के साथ आपका डाइजेशन भी अच्छा रहेगा दोस्तों आपने कभी दही में शहाद मिलाकर खाया है कभी खा कर देखेगा डॉक्टर्स भी बताता है कि ऐसा दही पूरी तरह से एंटिबायोटिक का काम करता है इसके साथ ही ऐसा दही खाने से मुँगे अलसर से भी रहत मिलती है और अगर आप मोटापे से परशान है तो डॉक्टर्स के अंसवार दही में काली मिर्च डालकर खाने से इससे कभी हद तक रहत मिलती है ऐसा करने से आपके शिरे के अश्ट्रा फैट भर्न हो जाता है दही में ड्राइ फूर्ट्स और शक्र मिलाकर खाने से आपके शिरे की कमजोरी दूर होती है पर काफी हद तक दुबले पन से भी रहत मिलती है दाई में अजवाइन मिलागर खाएं इस से पाइल्स की दिक्कत यानि बवासर की परशानी भी दूर हो जाएगी तो दोस्तों ये वो पांच चीजे हैं जो अगर आप दाई में मिलागर खाते हैं तो आपका श्री हर विकार से दूर रहेगा तो दोस्तों कैसे लगी आपको ये जानकारी जानकारी अपने दोस्तों मित्रों साथ शेर करें अगर आपको अच्छी लगी है और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूल आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्तेवर्दिक ज जाने बात